हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल chain sir में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बेटा आपका जो ज्योग्राफी का जो चैप्टर फर्स्ट है earth in the solar system का जो कंप्लीट जो एक्सप्लेनेशन है आपको बहुत ही इजी मेथड से, बहुत ही आसान से शब्दों में आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाला है। तो मेरे साथ इस पूरे वीडियो में बने रहिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो हम लेसन स्टार्ट करें तो उससे पहले हम एक हमारा जो ऑब्जेक्टिव है कि जो ये जो चैप्टर आप देखेंगे, इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या चीज़ है, क्या जानने को, क्या सीखने को मिलेगा। सो बेसिकली जो ये जो चैप्टर है यहाँ पर आप जो है आ, वीडियो को देखेंगे तो आप जो है डिफाइन कर पाएंगे कि जो स्टार्स है, गैलेक्सी है या फिर हमारे जो कॉन्स्टेलेशंस है वो आखिर होते क्या चीज़ हैं। देन आप ये एक्सप्लेन कर पाएंगे कि जो हमारा जो सोलार सिस्टम है और वहाँ पर जो सन की जो पोजीशन, सन की जो स्थिति है, साथ ही साथ जो डिफरेंट जो प्लैनेट्स हैं, एस्टेरॉइड्स है, मीटोराइट्स है, सैटेलाइट्स हैं, सो इन सब के बारे में आपको जो प्रॉपर और डिटेल जो इन्फॉर्मेशन है आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाला है। सो बेटा मेरे साथ इस पूरे वीडियो में जुड़े रहिए। सो चलिए हम लेसन स्टार्ट करें। तो बेटा आपका जो, जैसे आप जानते हैं कि आप जो जनरली आप नाइट में आप स्काई देखते हैं तो स्काई में आपको बहुत सारे डिफरेंट टाइप के जो स्टार्स हैं वो नज़र आते हैं। जनरली आपका जो क्लियर जो नाइट होता है जहाँ पर आपके क्लाउड्स वगैरह नहीं होते हैं, या फिर जनरली सिटी से बाहर सिटीज़ में क्या होते हैं तो लाइट्स जो की इफेक्ट के कारण से, जो सिटीज़ के जो लाइट्स है उसके कारण से हमें क्लियरली हमारा जो क्लाउड्स है, हमें हमारा जो आ, स्काई है वो दिखाई नहीं देता है। बट आप थोड़ा सा बाहर जाएंगे या फिर नॉर्मली आप ऐसे देखेंगे तो आपको डिफरेंट टाइप के जो स्टार्स है वो दिखाई देता है। सो जनरली हम स्काई की ओर देखते हैं तो, तो क्या चीज़ दिखाई देता है, तो, तो the bodies you see in the sky from the earth are called heavenly bodies और सेलेस्टियल बॉडीज। मीन्स ये जो हमें स्काई में हमारे जो ये जो आपको इमेज दिखाई दे रहा है स्काई में आपको देखते हैं तो जनरली हमें जो स्टार्स वगैरह जो दिखाई देते हैं डिफरेंट टाइप के, जो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है हेवनली बॉडीज़ या फिर जिसे हम सेलेस्टियल बॉडीज़ के रूप में भी जानते हैं। अब जो सेलेस्टियल बॉडीज़ है उसमें क्या क्या इंक्लूड्स है हमारा, हमको तो ये जो स्काई है वहाँ पर डिफरेंट टाइप के जो ऑब्जेक्ट है हम सभी को क्या मान लेते हैं, ये स्टार मान लेते हैं। हमें नॉर्मली हम इसको उसको स्टार के रूप में जानते हैं। बट वो जो सेलेस्टियल जो बॉडीज़ है जो हमारे स्काई में जो अवेलेबल है उसे हम वो क्या क्या होता है वहाँ पर तो इंक्लूड होता है। वहाँ पर आपको देखने को मिलता है स्टार्स मिलते हैं, डिफरेंट टाइप के जो प्लैनेट्स होते हैं, जैसे हमारा जो अर्थ एक प्लैनेट है तो उसी टाइप के और जो डिफरेंट जो प्लैनेट्स हैं वो, देन आपके कॉमेट्स, कॉमेट्स होते हैं, साथ ही साथ आपके मून्स, डिफरेंट टाइप के जो मून्स हैं वो होते हैं, जो हम, हम अपने हम अर्थ का एक मून है, वैसे अदर जो डिफरेंट जो प्लैनेट्स हैं उनके अपने अपना डिफरेंट जो मून्स है, यानी हम जिसको सैटेलाइट्स बोलते हैं, वो अवेलेबल होता है। तो ये सभी जो चीज़ें हैं वो हमें दिखाई देता है। ये तो हमारा हो गया क्या बेटा स्टार्टिंग पॉइंट्स की, ये जो हमें चीज़ें जो है वो दिखाई देता है। अब जो नेक्स्ट देखते हैं आपका जो हम एक जो मेजर जो पॉइंट्स आता है आपका कि स्टार्स। अब हमें क्या दिखाई देगा, स्टार्स। तो स्टार की हम बात करें, सो जो स्टार आखिर होता क्या चीज़ है, so the twinkling spots of lights that we see in the sky at night are called stars. यानी जो ट्विंकलिंग यानी जो टिमटिमाते हुए जो चीज़ें हैं जो हम स्काई में जो दिखाई देता है, यानी जो, जो है टिमटिमाते रहता है, यानी जो उसका जो लाइट्स है अप एंड डाउन होते रहता है हल्का थोड़ा सा, सो उससे हम स्टार के रूप में जानते हैं। देन नेक्स्ट जो आता है कि जो स्टार्स है वो क्या होते हैं, बिलियंस। हमारे जो स्काई है, हमारा जो यूनिवर्स है, वहाँ पर हमें बिलियंस ऑफ स्टार्स है वो हमें नज़र आते हैं। अब स्टार्स आखिर होता क्या चीज़ है, सो स्टार्स आखिर होता क्या चीज़ है, तो स्टार्स बेसिकली वो क्या होता है, तो स्टार्स एक ह्यूज जो बॉल्स होता है, एक बहुत बड़ा जो बॉल्स होता है, जो किससे बना होता है आपका वेरी जो हॉट जो गैसियस जो मैटर्स हैं उससे जो स्टार्स है उसका फॉर्मेशन होता है। साथ ही साथ वो सेल्फ ल्यूमिनस होते हैं, यानी उसमें अपना खुद का जो लाइट्स है सेल्फ ल्यूमिनस, यानी वो अपने प्रकाश से ही उसका खुद के जो लाइट्स हैं उससे वो जगमगाते रहता है, टिमटिमाते रहता है, ट्विंकलिंग करते रहता है। ये जो सेलेस्टियल जो बॉडीज होते हैं जिसे हम स्टार के रूप में जानते हैं, सो वो इमिट हीट और जो लाइट्स है वो प्रोड्यूस करता है, यानी वहाँ से बहुत ज़्यादा गर्मी और बहुत ज़्यादा लाइट्स है, प्रकाश है, वो निकलता है। सो जो हमारा जो सन है वो अर्थ का जो नियरेस्ट जो स्टार्स है वो है हमारा क्या, सन। इसी टाइप से आपको और डिफरेंट जो स्टार्स हैं वो हमें हमारे जो यूनिवर्स है वहाँ पर दिखाई देता है। जिसे आपको इमेज में आपको देखने को मिलेगा कि ये जो हमारा स्टार्स है उसका जो फॉर्मेशन है वो कैसे हुआ, ये आपको नोट्स के रूप में प्रिपेयर्ड आप इससे कर सकते हैं इस इमेज से। देन नेक्स्ट आपको आता है कि जो स्टार्स है वो जो जनरली उसका जो फॉर्मेशन है ये जो क्लाउड से हुआ है, डस्ट से होता है, क्लाउड्स। अब उसका फॉर्मेशन का जो प्रोसेस है वो आप कंटिन्यू देखेंगे कि जो ये जो प्रोसेस हुआ कि क्या है कि जो ह्यूज जो क्लाउड है, डस्ट है, वो जो सेंटर पार्टिकल्स में था, देन वो जो धीरे धीरे क्या होते गया, डेंसर होते गया, यानी वो जो पार्टिकल्स है वो एक जगह पर इकट्ठा होते गए, देन वो धीरे धीरे क्या होने लगा, श्रिंक, धीरे धीरे श्रिंक होकर एक डिस्क, आपने आपने डिस्क देखा होगा तो उस रूप में उसका फॉर्मेशन हुआ। देन ये स्पिनिंग यानी एक ही जगह पर अपने जगह पर वो बहुत ही स्पीड से, जैसे आप कभी-कभी आप देखे होंगे कि जो दिवाली में जो दिवाली का जो फेस्टिवल जो सेलिब्रेट करते हैं तो वहाँ पर इस टाइप के जो एक जो चक्री जिसको कहा जाता है वो जो है आप बर्न करते हैं। सो उसी टाइप से जो स्पीड से वो मोमेंट्स करने लगा। अब यहाँ पर जो मोमेंट्स कर रहा था वो सेंटर था, वो स्पिनिंग जो mass become hotter and hotter, यानी जो बीच का जो पार्ट्स है वो और ज़्यादा गर्म होते जा रहा था, बहुत हॉट से भी हॉटर और हॉटर होते जा रहा था। देन फाइनली क्या हुआ कि एक जो चेन रिएक्शन हुआ, chain, uh, finally a chain reaction occur where huge amounts of energy in the form of heat, lights and other radiations are released into space and a star is formed. यानी अब क्या हुआ कि ये जो स्पीड से ये मोमेंट्स होते जा रहा है, यहाँ पर बाहर में अलग जो मोमेंट्स, यहाँ पर हॉटर हॉटर होते जा रहा है, तो एक जो चेन रिएक्शन हुआ जिससे बहुत ही ज़्यादा अमाउंट्स में हीट, लाइट्स और अदर जो आपके रेडिएशन, साथ ही साथ जो डिफरेंट जो पार्टिकल्स हैं यहाँ से एक जगह दूसरी जगह वो फैलने लगे और इसी से ही एक जो लार्ज स्टार है उसका फॉर्मेशन हुआ। अब यहाँ पर होता है कि जो हमारा स्टार है वो कहाँ पर पाया जाता है कि जो लार्ज क्लस्टर्स है या फिर जो ग्रुप्स है, यानी एक जो पर्टिकुलर जो स्टार है वो अकेला सिंगल नहीं पाया जाता है, वो डिफरेंट टाइप के जो क्लस्टर्स होते हैं उससे हम क्या कहते हैं, गैलेक्सी कहते हैं। यानी आपके डिफरेंट जो स्टार का जो एक बहुत बड़ा जो ग्रुप बनता है बेटा, हम उसे गैलेक्सी के रूप में जानते हैं। अब जो हम galaxy consist of groups of stars, dust, gas and other matter burn together by a force called gravity. अब ये जो गैलेक्सी होता है वो कॉन्सिस्ट करता है, किससे कॉन्सिस्ट करता है, गैलेक्सी किनसे मिलकर बनता है बेटा? तो बेसिकली जो गैलेक्सी है उसमें क्या-क्या चीज़ होती है, सो गैलेक्सी में आप देखोगे तो आपको स्टार्स, डस्ट, गैस और डिफरेंट टाइप के जो अदर जो मैटर्स हैं वो इंक्लूड होते हैं। जैसे आपको कहा जाए तो आपको जो कोई नूडल्स बना के दिया गया है तो नूडल्स में क्या-क्या चीज़ें मिक्स होती है, सो पर्टिकुलर एक जो नूडल्स है वो सिर्फ नूडल्स नहीं होते, वहाँ पर डिफरेंट जो मटेरियल्स है वो मिक्स होते हैं। तो उसी टाइप से हमारा जो गैलेक्सी है वहाँ पर क्या होता है, तो जो गैलेक्सी है वो किन से मिलकर बनता है, आपके स्टार, डस्ट, गैस और अदर जो मैटर्स हैं वो होते हैं और आपस में एक साथ बंड होते हैं, यानी आपस में जुड़े होते हैं। वो किससे, ग्रेविटी से। ग्रेविटी से जो आप साइंस में पढ़े होंगे, जो ग्रेविटेशनल जो फोर्स है वो किसी भी चीज़ को अपनी ओर पुल करके यानी अपनी ओर खींच के रखता है, पकड़ के रखता है। जैसे हमारा अर्थ का ग्रेविटी से ग्रेविटी है, सो उसी टाइप से गैलेक्सी का भी अपना एक ग्रेविटी होता है। अब यहाँ पर there could be several millions star in a galaxy, यानी एक जो पर्टिकुलर गैलेक्सी है वहाँ पर सेवरल मिलियंस स्टार्स हो सकते हैं और जो ऑल जो गैलेक्सीज है वो टुगेदर में क्या बनाते हैं, वो एक यूनिवर्स बनाते हैं। यानी आपका जो हम जैसे एग्जांपल है, आपका एक जो एक स्टूडेंट्स, आप क्या हुए, एक स्टूडेंट्स हुए। देन उसके बाद आपका एक जो क्या आता है, क्लास आता है, ये क्लास हुआ। देन आपके जो डिफरेंट जो क्लास मिलकर एक क्या बनाते हैं, आपका एक स्कूल बनता है। ये आपके जो स्कूल्स हुए। तो उसी टाइप्स के आपका क्या एग्जांपल हम लें तो यूनिवर्स है, वहाँ पर क्या होते हैं तो यूनिवर्स में आपके डिफरेंट टाइप के ये एक जो होल जो यूनिवर्स है तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप के जो गैलेक्सीज होते हैं और इस जो गैलेक्सीज में आपके बहुत सारे जो स्टार्स हैं। जैसे आप एक स्कूल कैंपस है, एक स्कूल है, सो वहाँ पर बहुत सारे क्या होते हैं, स्टूडेंट्स है, बहुत स्टूडेंट्स। साथ ही साथ वहाँ पर क्लासेस, एक क्लास होता है कि आपका सिक्स क्लास बस होता है आपके स्कूल्स में? नहीं। या फिर आप अकेले स्टूडेंट है क्लास में? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सो बेटा ये जो आपका डिफरेंट टाइप का ये आपका यूनिवर्स, जो इसका एग्जांपल हम स्कूल, एक जो आपका स्कूल है हम उसको ले सकते हैं। उसमें आपका क्या होता है, आपका गैलेक्सी होता है, जो आप एक डिफरेंट जो क्लासेस आपके हैं सिक्स सेवन एट आपके डिफरेंट जो सेक्शंस हो गए उसको हम गैलेक्सी के रूप में जान सकते हैं। और उसमें क्या होते हैं डिफरेंट जो आप जो स्टार्स हो, आप डिफरेंट टाइप के जो डिफरेंट जो आप स्टूडेंट्स हैं वो आपका क्या हो गया, डिफरेंट स्टार्स हो गया। तो उसी में आपका जो गैलेक्सी में स्टार्स होता है, आपके डस्ट है, जो गैस है, अदर जो मैटर्स है, आपके जो डिफरेंट जो आपके प्लैनेट्स हैं, सैटेलाइट्स हैं, ये सभी आपके उस गैलेक्सी में शामिल हो जाते हैं। अब नेक्स्ट जो आता है कि जो यहाँ पर hundreds of billions of galaxies हैं, सो वो जो है more getting formed every moments, यानी बहुत सारे जो गैलेक्सीज है वो बनते और बिगड़ते रहते हैं, यानी किसी का फॉर्मेशन होता है और कोई जो गैलेक्सीज है वो एंड भी हो जाते हैं। हमारा जो गैलेक्सी है जहाँ पर हमारा जो सन और डिफरेंट जो प्लैनेट्स है, जो अर्थ है लोकेटेड है, उसे हम मिल्की वे या फिर हिंदी में हम जिसे आकाश गंगा के रूप में जानते हैं। सो ये आपका बेटा हुआ स्टार्स के बारे में। जो देन अब स्टार का जो एक जो पैटर्न जो फॉर्मेशन होता है हम उसे कॉन्स्टेलेशंस के रूप में जानते हैं। अब जैसे आपको एक इमेज दिखाता हूं मैं, उस ये आपका हम कॉन्स्टेलेशंस की बात करें तो ये जो एक जो डिफरेंट आपका क्या बनता है, पैटर्न्स बनता है। ये आपका जो पैटर्न्स है, recognisable pattern made by stars in the sky are called constellations. ये आपके नोट्स के लिए भी आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। सो, ये बेटा आपका क्या हुआ कि हम यहाँ पर देखें, सो, हमारे जो अर्थ है और हम यहाँ पर स्काई पर जो हम नज़र दाएँ हम जो देखते हैं, सो हमें आप जो डिफरेंट जो पैटर्न्स है उससे बना सकते हैं। सो, ये क्या होता है कि जो the sky appears to be arrange in recognisable pattern, some look like animal, some look like people, while some look like objects. These patterns stars appears to make in the sky are called constellations.
इस यहाँ पर हम जो कुछ जो स्टार्स में देखें, आप कभी नाइट में जाइए या फिर कभी आपको ध्यान भी नहीं दिया बेटा, तो अब एक बार जाइए, आज आप नाइट्स में जाइए, आप जो देखिए कि जो आप जो है डिफरेंट जो स्टार्स हैं आपके क्लाउड फ्री जो स्काई है, तो वहाँ पर आप जो डिफरेंट जो पैटर्न्स बनाएंगे तो आपको पीपल्स, डिफरेंट जो ऑब्जेक्ट्स है, एनिमल्स हैं, उसका हमें जो डिफरेंट जो पैटर्न्स है वो हमें दिखाई देता है। जो साइंटिस्ट है उसने कितना 88 जो ऑब्जेक्ट है वो फाइंड आउट किए हैं और उसका जो डिफरेंट जो नेम्स है वो दिए हैं, जिसमें आपको वेल नाउ जो पैटर्न है उसमें आपका ओर्जा जो मेजर है वो आपको नज़र आता है, साथ ही साथ ओरियंस आपको जो देन अदर जो इंक्लूड में जिसमें आपके कैनिस जो मेजर, आपके जो ग्रेट जो डॉग्स या फिर लियो जो लायंस के रूप में जानते हैं, या फिर जो द बुल्स, ये जो रिकॉग्नाइजेबल जो पैटर्न जो फाइंड आउट किए गए हमारे साइंटिस्ट के द्वारा। ये जो आपका जो उर्सा जो मेजर है, उर्सा जो मेजर्स की हम बात करें सो वो जो ग्रेट बियर और द बिग डिपर के रूप में जिसे जाना जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि it's known as the big dipper because it's take the shape of large ladle. So ये जो एक जो पैटर्न जो फॉर्मेशन होता है तो बेसिकली बेटा आप जैसे देखोगे तो ये जो आपको डिफरेंट जो स्टार्स है वो आपको आप एक जो डिफरेंट जो स्टार्स में यहाँ पर एक जो स्टार्स है तो एक दूसरे से आप कनेक्ट करते गए, सो क्या हुआ कि जो ये जो एक दूसरे से कनेक्ट होते गया तो जो डिफरेंट जो पैटर्न्स है उसका फॉर्मेशन होता है। सो, यहीं पर एक जो चीज़ आता है कि जो नॉर्थ जो पोल है, नॉर्थ जो पोल जो स्टार्स है ज्वाइन करेंगे तो नॉर्थ में जो नॉर्थ स्टार या फिर जिसे हम ध्रुव नक्षत्र के रूप में जानते हैं, जो स्टार्स हमें सबसे फर्स्ट जो दिखाई देता है। सो, इसी का जो एशियन जो टाइम्स में जो सेलर्स है यानी जो नाविक है जो नाव चलाते थे, तो जो डायरेक्शंस है उसको मेजर करने के लिए जो पोल स्टार्स है नाइट में जो पोल स्टार का यूज़ किया जाता था, यानी उससे पता चल जाता था कि ये जो पोल स्टार है यहाँ पर है, सो वो जो पर्टिकुलर कौन सा डायरेक्शन है, सो ये पोल स्टार यहाँ पर टिमटिमा रहा है, सो ये कौन सा डायरेक्शन हो सकता है आपका, ये जो है आपका नॉर्थ होगा। सो ये आपके जो डिफरेंस क्या हुए ऑब्जेक्ट्स के रूप में हमें जो हमारे जो डिफरेंट जो पैटर्न्स है वो हमें दिखाई देते हैं। देन नेक्स्ट आपका आता है बेटा सोलार सिस्टम। सोलार सिस्टम का आपको ये इमेज दिखाई दे रहा है जहां पर आ, सोलार सिस्टम की हम बात करें तो the sun and the various object that move around it like the planets, their satellites और moons, asteroids, comets and meteors together form the solar system. यानी जो सोलार सिस्टम है यहाँ पर आपका क्या होता है तो जो सन है और उसके आसपास जो डिफरेंट जो ऑब्जेक्ट है जिसमें आपके जो प्लैनेट्स, आपके जो सैटेलाइट्स, आपके जो मून्स, एस्टेरॉइड्स, ये सभी जो चीज़ें हैं उससे मिलकर हमारा सोलार सिस्टम बनता है। अब जो सोलार मीन्स क्या हुआ, सो सोलार मीन्स होता है ऑफ द सन, यानी जो the sun occupied the central position in the solar system and all the other celestial bodies in the system revolve around it. यानी जो हमारा जो सोलार सिस्टम है यहाँ पर, सो बेसिकली बेटा सोलार सिस्टम में क्या होता है कि जो हमारा जो सन है वो क्या होता है, सेंट्रल पोजीशंस में होता है। यानी आपको इमेज में देखने को मिलेगा, सो आप देख सकते हैं कि जो सेंट्रल जो पोजीशन है वहां पर आपका क्या है, सन, यानी आपका ये जो सन, देन ये जो आपके मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ, मार्स, ये आपका जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून्स, सो ये इसका जो है क्या करते हैं, राउंड करते हैं। तो सेंट्रल पोजीशन में हमारा क्या हुआ, सन हुआ, इसलिए इसको सोलार सिस्टम कहा जाता है। बट जो अर्ली एस्ट्रोनॉमर्स थे, यानी हम पहले की बात करें, सो एशियन जो टाइम में वो क्या थे कि जो अर्ली जो एस्ट्रोनॉमर्स है वो क्या मानते थे कि जो अर्थ है हमारा वो सेंट्रल पे है, यानी जो अर्थ है हमारा वो सेंट्रल पे है, और जो सन है या फिर हम जो मून की बात करें और जो डिफरेंट जो अदर जो ऑब्जेक्ट है, डिफरेंट जो प्लैनेट्स हैं, वो क्या करते हैं, हमारा अर्थ है उसका राउंड करते हैं। यानी जो हमारा अर्थ है उसका जो राउंड्स है, हमारा जो सन और जो अदर जो ऑब्जेक्ट्स है वो इसका राउंड करते हैं। तो इसे कहा जाता था जियोसेंट्रिक, मीन्स जो सेंटर है वहां पर हमारा अर्थ है। और ये जो थ्योरी है उसको किसने, सो क्लॉडियस जो टॉलमी है उसने आपका 140 सी में ये जो थ्योरी है, जियोसेंट्रिक जो थ्योरी है उसको पुट आउट किया था। उसको उसने बताया था कि जो हमारा जो अर्थ है वो सेंटर में है और जो अदर जो ऑब्जेक्ट हैं वो इसके बाहर में इसका जो राउंड लगा रहे हैं। बट बाद में जो ये जो थ्योरी है, जो साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन हुआ और जो निकोलस जो कॉपरनिकस है उसके द्वारा जो 1543 जो सी में वहाँ पर एक जो नया जो थ्योरी है पुट फॉरवर्ड किया गया और उसको जो सोलार सिस्टम जहाँ पर जो सन है वो सेंटर में होता है, अर्थ, मून और जो अदर जो प्लैनेट्स और जो अदर जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो उसका राउंड्स करते हैं। सो ये जो न्यू जो थ्योरी, थ्योरी है उसे हेलियो, हेलियोसेंट्रिक या फिर जो सन जो सेंटर जो थ्योरी है उस नाम से जाना गया। यानी हमारा जो सेंटर है अब वहाँ पर जो 1543 के अकॉर्डिंग टू देखा जाए तो सन जो है वो सेंटर में हो गया और जो अर्थ और जो अदर जो ऑब्जेक्ट है बेटा वो इसका राउंड कर रहे हैं। किसका राउंड कर रहे हैं? हमारे ये जो सन है उसका राउंड कर रहे हैं। क्या हमारा अर्थ, अदर जो प्लैनेट्स, अदर जो सैटेलाइट्स हैं वो उसका राउंड कर रहे हैं।
सो, यहाँ पर जो जो दो डिफरेंट जो थ्योरीज आपने जाना कि जियोसेंट्रिक थ्योरी और आपका हेलियोसेंट्रिक थ्योरी, जहाँ पर जियोसेंट्रिक में आपके अर्थ है वो सेंटर में था, बट जो नया जो थ्योरी आई और जिसे हम अभी फॉलो करते हैं, अभी मानते हैं और इसी को आप ट्रू मानते हैं, वो जो आपका हेलियोसेंट्रिक जो थ्योरी जहाँ पर जो सन है वो सेंटर में था। देन नेक्स्ट आता है बेटा आपका सन, जो हमारा एक जो बिग स्टार है। आपको हमें सुबह सुबह आपको सन जो दिखाई देता है और जैसे ही वो शाम होता है फिर वो अपना घर चला जाता है, यानी अर्ली मॉर्निंग वो सुबह सुबह उठ के आता है आपके लिए, फिर वो जो है जैसे जैसे इवनिंग होने लगता है बेटा वो अपना घर चला जाता है। ऐसा होता है क्या? नहीं होता है। आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं ये जो थ्योरी है कि सन जो है वो मॉर्निंग में क्यों आता है और इवनिंग में क्यों चला जाता है। वो बेसिकली रोटेशन और रिवोल्यूशन के जो प्रोसेस है उसके कारण से, हमारे जो रोटेशन है उसके कारण से, अर्थ के रोटेशन के कारण से होता है। आगे के जो क्लासेस हैं हम इसको और बेहतर तरीके से जानेंगे। सो द सन्स की बात करें बेटा, तो जो आपको जो सन है वो उसका जो फॉर्मेशन है वो कब हुआ था? तो बेटा ऑलमोस्ट जो फाइव बिलियन ईयर्स ओल्ड हमारा जो सन है वो है। देन जो सन है वो ग्रेविटेशनल जो फील्ड्स है of the sun hold the entire solar system together. The sun is made up of hot gases, mainly helium and hydrogen. Basically बेटा हमारा जो जैसे ये हम सन्स की बात करें तो इसका जो फॉर्मेशन है वो आप देख सकते हैं। आ, फिर भी बेसिक जो आपको पॉइंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं कि जो इसका जो गैसेज है वहाँ पर हीलियम हाइड्रोजन है, टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। सो ये जो पॉइंट्स है आपको नोट्स प्रिपरेशंस के लिए आपके लिए हेल्पफुल है। सो, जैसे हमने देखा कि जो सन का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है, आपको फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आपको मिलेगा। जो आपका जो सन का जो हीट है वो कितना डिस्टेंस जो ट्रैवल करता है, सो 149 मिलियन जो किलोमीटर है हमारा जो सन और अर्थ का जो डिस्टेंस है वो इतना होता है। कितना बेटा? 149 मिलियंस किलोमीटर। सो इतना डिस्टेंस ट्रैवल करते हुए आता है और इतना स्ट्रॉन्ग जो टेम्परेचर होता है कि आप सहारा का जो डेजर्ट है, सहारा का डेजर्ट भी हॉट डेजर्ट है, यानी यानी वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा जो टेम्परेचर है वो हाई हाई होता है, वहाँ पर बहुत गर्मी होता है। सो वहाँ पर आप जाकर प्लेट रखोगे तो प्लेट में आप जो है एक जो है फ्राई कर सकते हो, इतना ज़्यादा हाई टेम्परेचर वहाँ पर होता है। सो सन का जो सेंटर जो पोजीशन है बेटा, वहाँ का जो हम टेम्परेचर की बात करें सो वो कितना होता है बेटा, वो होता है आपका 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस जो सेंटर पोजीशन है वहाँ का अर्थ का जो टेम्परेचर है वो होता है, जिसकी हम जो है कल्पना भी नहीं कर सकते। देन बेटा नेक्स्ट आता है कि जो सन का जो डायमीटर्स है वो आप देखेंगे इमेज में आपको सो आप हो जाएगा कि जो सन का जो डायमीटर है, जो सन की बात हुआ, जो सन की हम डायमीटर्स की बात करें तो इमेज में आपको दिखाई दे रहा है कि वो कितना हो जाता है आपका one lakh three hundred ninety two thousand kilometres आपका ये जो सन का जो डायमीटर्स है वो हो जाता है। साथ ही साथ जो ये जो है 109 टाइम क्या है, लार्जर है किससे, हमारे अर्थ से। साथ ही साथ ये एक और इमेज आपको जो दिखाई दे रहा है कि जो हमारा अर्थ और जो सन है उसका जो एक जो प्रॉपर जो डिस्टेंस है इतना बेहतर है कि जिसके कारण से ही हमारे जो अर्थ में लाइफ फॉर्म है वो एग्जिट हो पाता है। मीन्स यहाँ पर आप जो देखेंगे तो the sun is the primary source of heat and light for living beings on earth. Means एक जो मेन जो सोर्सेज है हमारे अर्थ के पास, अपने जो लाइट्स है या फिर अपने जो हीट है उसका कोई प्रॉपर जो सोर्स अर्थ के पास नहीं है। वो जो सन के जो लाइट्स और उसके जो हीट के कारण से ही यहाँ पर हमें हीट और लाइट्स है वो अवेलेबल हो पाता है। सो अर्थ में जो लाइफ है वो पॉसिबल क्यों है, क्योंकि ऑप्टिमल जो डिस्टेंस है, मीन्स हमारा जो अर्थ और जो सन का जो प्रॉपर जो डिस्टेंस है वो सही होने के कारण से ना तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं बेटा गर्मी पड़ती है, यानी ना, ना तो ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है ना ही ज़्यादा लो टेम्परेचर होता है। यानी मैक्सिमम आप एरिया में अर्थ में देखेंगे तो कई जगह ऐसा होता है, ऐसा जो बहुत ही ज़्यादा अगर पास हो जाते बेटा तो जो क्या होता कि जब सनलाइट जो डे का जो टाइम होता है तो इतना ज़्यादा गर्मी होता कि हम यहाँ पर पूरा सब चीज़ जो है क्या हो जाता, जल जाता, बर्न हो जाता। बट जैसे ही नाइट होता सो वो क्या हो जाता, पूरा फ्रीजिंग हो जाता, सब चीज़ जो है फ्रीज हो जाता। तो बट यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो उतना ज़्यादा कम नहीं है, ना उतना ज़्यादा हाई नहीं है, ना लो ना हाई। सो जिस कारण से बेटा यहाँ पर हमारे अर्थ में लाइफ फॉर्म है वो एग्जिट हो पाता है। देन नेक्स्ट जो पॉइंट्स आता है कि आपका जो सनलाइट्स है उसको अर्थ में रीच करने के लिए कितना अबाउट जो एट मिनट्स है, कितना एट मिनट्स का जो टाइम है वो लगता है। यानी जो सन से जो लाइट जो है अर्थ में पहुंचने का जो टाइम है वो कितना है, एट मिनट्स। यानी ये आपका क्या हुआ, ये हमारा जो सन, आप सन जो देखेंगे तो जो सन का जो रेज है वो अर्थ में कितना एट मिनट्स में पहुंच रहा होता है। सो इमेज के माध्यम से आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं। देन नेक्स्ट जो आता है बेटा आपका प्लैनेट्स। हमारे पास डिफरेंट जो प्लैनेट्स हैं, टोटल नंबर ऑफ प्लैनेट्स कितने हैं आपको बहुत बेहतर तरीके से पता है। सो, बेटा ये जो प्लैनेट्स और जो डिफरेंट जो ऑब्जेक्ट्स हैं, जिसमें डिफरेंट जो सैटेलाइट्स, डिफरेंट जो और आपके जो आपके जो मेटर्स है, आपके जो एस्टेरॉइड्स है, तो इसके बारे में बेटा हम जो नेक्स्ट जो वीडियो है वहाँ पर बेहतर तरीके से स्टडी करेंगे। सो, बेटा ये आपको वीडियोस पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसका जो सेकंड पार्ट है उसको ज़रूर देखिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। So okay, thank you.